नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। tamil nadu के पूर्व dgp karuna sagar आज RJD me samil हो गए। rashtriya janata dal कार्यालय में एक भव्य मिलन समारोह कार्यक्रम में करुणा सागर ने RJD की सदस्यता ली। बिहार के डिप्टी CM tejashwi yadav ने खुद अपने हाथों से उन्हें RJD की सदस्यता दी। इस खास मौके पर RJD के वरिष्ठ नेता के अलावा एक्स dgp karuna sagar के परिवार के लोग भी मौजूद रहे और इस मौके पर जहां tejashwi yadav ने दोहराया कि करुणा सागर के RJD में आने से RJD की ताकत बढ़ेगी, वहीं करुणा सागर ने कहा कि बिहार में सबसे अच्छी पार्टी RJD है। वहीं इस मिलन समारोह के बाद खासकर jahanabad में कई तरह के राजनीतिक कयास लगाए जा रहे हैं। पर्यवेक्षक जो हैं, राजनीतिक विश्लेषक जो हैं, वो भी तरह-तरह के कयास लगा रहे हैं। इन्हीं अटकलों पर हम बात करेंगे rad news के राजनीतिक संपादक हेमंत कुमार से। हाँ, हेमंत जी, जिस तरह से करुणा सागर आज पार्टी में शामिल हुए, उन्होंने RJD के नेता tejashwi yadav की तारीफ की, tejashwi yadav ने उन्हें नई ताकत बताई। क्या लगता है कि क्या कुछ बदलेगा RJD में आने से उनका?
देखिए, सबसे जो अहम संदेश है इस मिलन का वह यह है कि करुणा सागर अगले लोकसभा चुनाव में mahagathbandhan के उम्मीदवार होंगे, ये लगभग तय है jahanabad से। तो यह एक राजनीतिक संदेश है इस मिलन समारोह का। और निश्चित रूप से करुणा सागर जो आए हैं पार्टी में, तो कुछ अफसरों को आपने देखा होगा अतीत में कि बहुत सारे लोग फैशन में आते हैं, लेकिन यह पूरा एक इनका मिलन जो है, इनका आगमन जो है RJD में, वह एक सुचिंतित प्रयास का नतीजा है। ये जब अपनी नौकरी में थे, tamil nadu सरकार में थे, वहाँ डीजीपी के पद पर थे, वो लंबे समय तक, वो लगभग तीस सालों तक वहाँ रहे हैं आईपीएस अफसर के रूप में। तो अपने गांव से, अपने इलाके से इनका काफ़ी जीवंत संपर्क रहा है और ये अपने इलाके में हमेशा आकर के सामाजिक कार्यों में शामिल होते रहे हैं। कोरोना के दौरान तो इन्होंने काफ़ी बढ़ चढ़ के लोगों की मदद की और उस इलाके में गरीब बच्चों के बीच में पाठ्य ये पाठ्य सामग्रियों का वितरण करते थे, उन लोगों के बीच में मिलते थे। तो एक तरह से ये सामाजिक कार्यों से जुड़े हुए अधिकारी रहे हैं और इनकी बातचीत से भी ये सामने, ये बात सामने आई कि जो इनकी जो खाकी की जो यात्रा रही है तीस सालों से अधिक की, अब यह जो खादी की यात्रा इन्होंने शुरू की है तो यह इसके पीछे जो पूरा सोचा विचारा हुआ ये ये निर्णय था। और इसमें mahagathbandhan के दो दलों, खास करके मुझे पक्की इसकी जानकारी है कि nitish kumar और lalu yadav के बीच में ये सहमति बनी है इनको लेकर के, तब इनको शामिल करवाया गया है rjd में। दूसरी बात यह है कि अभी अगर jahanabad संसदीय क्षेत्र की मैं चर्चा करूं तो वहाँ जो जो सांसद हैं वहाँ से चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी, तो वो जेडीयू के सांसद हैं, जेडीयू कोटे से वो वहाँ से जीते थे। तो ये अगले चुनाव में उनको आ, मुझे जहाँ तक जानकारी है कि अगले चुनाव में उनको वहाँ से टिकट नहीं मिलेगा, उनका रिप्लेसमेंट होगा, वो दूस, कुछ उनको दूसरा दूसरे जगह भेजा जाएगा, वो लोकसभा का टिकट उनको नहीं मिलेगा, वो टिकट इनको ही मिलना तय है। चंद्रवंशी जी को रिप्लेस किया जाएगा और इनको वहाँ लाया जाएगा। इससे ये एक फ़ायदा ये होगा कि आप अतीत में जब देखेंगे तो वहाँ jahanabad की सीट जो है वो लगातार भूमिहार उम्मीदवार ही जीतते रहे, चाहे वो किसी पार्टी के हों। तो इनको जो लाया गया है तो इससे ये होगा कि जो mahagathbandhan में रहने की वजह से जेडीयू और rjd का जो मास बेस है, जो वोट वोट बैंक है, वो तो इंटैक्ट रहेगा ही। और दूसरे की जो भूमिहारों का एक बड़ा तबका जो एग्रेसिव रहा है rjd के खिलाफ, वो एग्रेशन इनके रहने से एग्रेशन वो कम होगा, वो उतना एग्रेसिव वह तबका नहीं रह जाएगा, तो इससे एक बड़ा फ़ायदा मिलेगा। दूसरी बात यह है कि ये लगातार जो rjd की ओर से ये परसेप्शन बनाने की कोशिश की जा रही है कि rjd ए टू जेड की पार्टी है, वो उस पर जो लेवल चस्पा हुआ है कि वो यादवों और मुसलमानों की पार्टी है, उससे ये निकलने की जो कोशिश है, तो आप देखेंगे कि पिछली बार जो बिहार विधान परिषद के लिए जो स्थानीय क्षेत्र से जो एमएलसी के जो चुनाव हुए थे, उसमें भी पार्टी ने पांच भूमिहारों को टिकट दिया था, दो लोग उसमें हार गए थे और तीन लोग उसमें जीते थे। तो उसमें भी ये बात आई थी कि भूमिहारों को पार्टी अपने से जोड़ने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। और आखिरकार ये माना जाता है क्यों भूमिहारों को जोड़ने की कोशिश की जा रही है, इसलिए कि एक बड़ा हिस्सा जो है उसको एक ये ऐतिहासिक रूप से मान लिया गया है कि ये लोग, यह बिरादरी जो है, यह जाति जो है, ये एंटी RJD है और RJD को मान लिया गया है कि ये एंटी भूमिहार, एंटी सवर्ण पार्टी है। तो इस परसेप्शन को तोड़ने, इसको ख़त्म करने की दिशा में उठाया गया यह कदम है। और संजोग से आज मैं वहाँ था उस कार्यक्रम में, तो इनकी पत्नी जो है, है करुणा सागर जी की, अंजू सागर, उनसे भी मैंने बातचीत की और उनसे भी मैंने ये जानना चाहा, तो उन्होंने कहा कि ये हम, ये फैसला जो है वो हम लोगों ने मिल मिलजुल कर लिया है और मुझे ये अच्छा लग रहा है कि अपना ये सरकारी सेवा का जो ये था उसके बाद वो जो वो अवधि ख़त्म हुई, अब यह एक नई नया नई यात्रा इनकी शुरू हो रही है और उस, उसमें हम लोग की सहमति है और मैं मुझे ये अच्छा लग रहा है कि वह सामाजिक जीवन में, राजनीतिक जीवन में ये आए हैं। और उन्होंने कहा कि मैं मैं चा, मैं समझती हूँ कि जो आरजे ये tejashwi yadav हैं, उनके नेतृत्व में RJD निश्चित रूप से आज एक नए तेवर और कलेवर में काम करने वाली पार्टी है और उसके साथ काम करके हम लोग, मुझे व्यक्तिगत तौर पर मैं भी, मुझे भी अच्छा लगे, लगेगा और हमारे पति इस पार्टी में ज्वाइन कर रहे हैं।
एक चीज़ बताएं, आपने कहा कि जो nitish kumar और lalu yadav के बीच बातचीत के बाद ही ये फैसला लिया गया कि उन्हें पार्टी में शामिल किया जाए। इस बातचीत से आप क्या कहना चाहते हैं कि मतलब आपने तो ये बता दिया कि चंद्रवंशी जी रिप्लेस किए जाएंगे, लेकिन इसके राजनीतिक मायने क्या हैं?
मैंने कहा ना कि इसका राजनीतिक अर्थ ये है कि पूरे बिहार में भूमिहार बिरादरी एक ऐसी बिरादरी है जिस जो माहौल क्रिएट करने में वो सबसे आगे रहती है, या अगर सवर्णों को ही मान लीजिए कि सामाजिक रूप से सबसे आगे ये बढ़ी हुई बिरादरी है, तो ये परसेप्शन बनाने में का, का तो काम करती है, वोट भले ही इसके पास कम हो लेकिन परसेप्शन तो ये लोग बनाते हैं। तो जब इस तरह के लोगों को आप लाते हैं, करुणा सागर एक बड़ा नाम है, अब एक स्टेट tamil nadu के ये डीजीपी रहे हैं, आपने देखा होगा कि जब ये मार्च महीने में बिहार के लोगों की कथित पिटाई का मामला वहाँ जब काफ़ी सुर्खियों में था और ये कहा जा रहा था कि tamil nadu में बिहारी प्रवासी बिहारियों की पिटाई हो रही है, उनके खिलाफ हिंसा हो रही है, तो करुणा सागर ही वो पुलिस अधिकारी थे जिन्होंने आगे आकर के मीडिया में यह बात कही थी कि यह बिल्कुल अफवाह है और फर्जी खबरें चलाई जा रही है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। बाद में जांच में ये बातें साबित हुई और उस पूरे प्रकरण में ये एक तरह से दोनों राज्यों के बीच में समन्वय बनाने का काम करने में ये, ये लगे हुए थे। दूसरी बात मैं कहूँगा कि जो इन जो इन्होंने अपने भाषण में कहा कि आज देश कठिन दौर से गुजर रहा है। देश का संविधान बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर का बनाया हुआ संविधान खतरे में है और यह एक साधारण ये कठिन समय है, यह महायुद्ध का समय है और इसमें हम सबको अपने नेता के साथ खड़ा होना है। हमारे नेता की जो ताकत है वो आपसे है, वो आप कहने का मतलब कि वो लोगों को संबोधित कर रहे थे कि आपसे है और आप ही से वो ताकत हासिल करते हैं। और मैं इनके साथ आया हूँ कि tejashwi yadav ने जो नया बिहार बनाने का संकल्प लिया है, उस संकल्प को पूरा करने के लिए मैं RJD में आया हूँ। ये बात उन्होंने कही वहाँ।
हेमंत जी, आपने कहा कि जो मुखर होते हैं भूमिहार कास्ट के लोग माहौल बनाने में, लेकिन अब देखने में पिछले कुछ बारों से ये सब बातें सामने आ रही है। जैसे अभी जातीय गणना पे जो है मामला आया कि हाईकोर्ट ने अंतिम रोक लगा दी, तो बढ़ चढ़ के लोग ये कह रहे थे कि कौन बैठे हुए हैं tejashwi yadav के साथ, nitish kumar के साथ, ये लोग तो खाते हैं ओबीसी और दलित पिछड़े का, लेकिन पास में रखते हैं सवर्णों का। तो ये लोग इनके आसपास जो जो दो चार पांच नाम हैं, वो बैठे जो लोग हैं वो स्वर्ण है, एक नया नाम जुड़ा है। तो इसका जवाब क्या देंगे tejashwi yadav और nitish kumar?
देखिए, इनके आने से ऐसा नहीं कि किसी की हकमारी हो जाएगी। ये
नहीं, हकमारी की बात नहीं मैं कर रहा। जो ओबीसी के लोग हैं, दलित पिछड़े लोग हैं, उनके नेता हैं, आ, आप भी थे जहां की मैं बात कर रहा हूं, हाँ। लोग ये, ये सवाल उठा रहे हैं कि भाई आ, आपके इर्द गिर्द कौन बैठा हुआ है जिसके लिए आप काम करते हैं और जो आपको कन्विंस करता है, जो आपका सलाहकार है, तो उनको कैसे जवाब देंगे nitish kumar और tejashwi yadav?
मैं फिर वही कह रहा हूँ कि करुणा सागर के आने से बाकी सलाहकारों की हैसियत तो कम नहीं हो जाएगी। अब पहले भी जैसे कि नीतीश जी की पार्टी में lalan singh हैं, आरजे RJD में Lalu जी के साथ शिवानंद तिवारी हैं, तो ऐसा तो नहीं है कि अगरे नहीं है उनके साथ पहले से। अगरों में बहुत ढेर सारे नाम हैं। अब वहाँ अगर नीतीश जी के साथ अगर lalan singh थे तो वहाँ आरसीपी भी थे वहाँ पर। तो ऐसा नहीं है कि इनके आ जाने से बाकी लोगों की आवाज़ दब जाएगी। इनके आ जाने से, जैसे कि RJD में ये मनोज झा हैं, प्रोफेसर मनोज झा, जो दिल्ली विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं, पार्टी के प्रवक्ता हैं, राज्यसभा के मेंबर हैं, तो जो पर, ये मनोज झा जो हैं वो उनका जो आ, आप देखेंगे तो पार्टी के लिए तो एक परसेप्शन वो बनाते हैं, वो एक मोर्चा तो संभालते हैं। तो इस रूप में मुझे मुझे लग रहा है कि करुणा सागर के आने से आरजे RJD को एक परसेप्शन बनाने में एक बहुत बड़ी मदद मिलेगी, मैं ये समझता हूँ। और ख़ास करके jahanabad के इलाके में जो जो काफ़ी वहाँ कम्प्लेक्स सिचुएशन जो होता है, उसमें अगर जो अब तक की जो जानकारी है उस हिसाब से इनको उम्मीदवारी मिलती है तो निश्चित रूप से वहाँ मजबूत दावेदारी होगी इनकी।
jahanabad की बात की आपने, jahanabad में उनकी मजबूत दावेदारी होगी। क्या लगता है आपको कि करुणा सागर जो है राज्य स्तर पर भूमिहारों के वोट को इफेक्ट करेंगे और RJD को फ़ायदा पहुंचाने में सक्षम होंगे?
बिल्कुल, ये, मैं कह रहा हूँ कि वोट कितना ट्रांसफ़र करेंगे ये बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि ये बात जान लीजिए कि आज की तारीख में मैं मानता हूँ कि जो अग्री जातियों का जो पूरा वोट है, अच्छा अग्री जा, जा, जातियों की जो पार्टी है वो बीजेपी है, और उस वो सिर्फ उस उनके लिए पार्टी नहीं है बल्कि एक तरह से उनकी अस्मिता से जुड़ा हुआ मामला है। वो वो उन, वो अब उसके साथ अपने आप को आइडेंटिफाई करते हैं, तो आइडेंटिफाई करते हैं तो उनकी स्वाभाविक पार्टी वो है। लेकिन टैक्टिकली अगर आप देखेंगे कि कुछ कुछ इलाकों में जहां अगर आप अगरों को टिकट अगर mahagathbandhan की ओर से मिलता है तो उन उन इलाकों में अगर अग्री जाति का जो उम्मीदवार होता है वो अगर सामाजिक समीकरण को प्रभावित कर रहा है तो निश्चित रूप से वहाँ उसकी बिरादरी के लोग भी उसको वोट करते हैं। ये तो ये तो अतीत में भी कई आप बहुत जगह आप देख चुके हैं कि जहाँ उम्मीदवार अगर मजबूत है तो बाकी गोलबंदी उनके पक्ष में हो जाती है, उनकी बिरादरी के लोग भी बीजेपी को छोड़कर वोट कर देते हैं इधर। तो एक टैक्टिकल एक टैक्टिकल इसका असर पड़ेगा, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ, ये ये कहने के लिए कि ये आएंगे आए हैं तो इससे ओवरऑल भूमिहारों का वोट जो है वो टर्न हो जाएगा, गोलबंद हो जाएगा rjd के पक्ष में, mahagathbandhan के पक्ष में, ये नहीं मैं, मैं मानता हूँ, क्योंकि उनकी स्वाभाविक पार्टी जो है वो बीजेपी है।
बिल्कुल, जिस तरह से करुणा सागर ने कहा कि बाबा साहब का संविधान खतरे में है और इसके साथ उन्होंने जोड़ा कि अगर बिहार में आपको राजनीतिक प्लेटफॉर्म चाहिए तो rjd से अच्छी पार्टी कोई दूसरी नहीं है।
बिल्कुल, उन्होंने कहा कि rjd से बढ़िया कोई कोई विकल्प नहीं है।
तो ये ये जी जी मैं वहीं पे आ रहा हूँ। तो ये सिर्फ tejashwi yadav को खुश करने के लिए उनका भाषण था या सचमुच करुणा सागर सामाजिक न्याय से सरोकार रखने वाले व्यक्ति हैं?
देखिए, उन्होंने अपने भाषण में ये कहा कि जो लोग इतिहास से नहीं सीखते हैं वो मिट जाते हैं। उन्होंने बड़ी बात कही कि आप इतिहास से सबक लें और जो सा, सामाजिक बदलाव जो हो रहा है बिहार में, चाहे पूरे देश में, उस सामाजिक बदलाव को आपको कबूल करना होगा। आप उस सामाजिक बदलाव को रोक नहीं सकते हैं। उनका संकेत ये था। तो यह बात कौन कह सकता है? जो सामाजिक बदलाव के डायनेमिक्स को जो समझता है, जो सामाजिक बदलाव के गति विज्ञान को जो समझता है, वही व्यक्ति यह बात कह सकता है। उन्होंने यह, मैं एक उनका पुराना इंटरव्यू देख रहा था जिसमें उन्होंने कहा कि समाज में जो कुछ बदल रहा है उस वो वही समाज को आगे ले जाएगा। सामाजिक जो बदलाव है उस बदलाव को आपको कबूल करना पड़ेगा, आप उस बदलाव को रोक नहीं सकते हैं। आप इस चिंता में मरे जाएंगे कि सर ये बदल रहा है तो इसको रोका जाए, तो वो होने वाला नहीं है। समाज की का बदलाव जो है उसको आप रोक नहीं सकते हैं। उस बदलाव को राइट पर्सपेक्टिव में आप कहाँ तक ले आते हैं, उसमें अपनी क्या भूमिका निभाते हैं, ये ज़रूरी है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि वो आ, सिर्फ आ, ऐसा नहीं है कि वो ता, तात्कालिक बातें कह रहे हैं, बल्कि उनके दिमाग, उन्होंने कहा कि मैं इतिहास का छात्र रहा हूँ और इतिहास का छात्र होने के नाते मैं यह कह रहा हूँ कि इतिहास से सबक जो लोग नहीं लेते हैं वो मिट जाते हैं। तो आपको इस बात को गौर करना होगा कि वो को क्या कहना चाह रहे थे। वो कहना चाह रहे थे कि जो सामाजिक बदलाव है उसको आपको कबूल करना होगा, उसमें आपको शामिल होना होगा, उसके विरोध में उसका उसके खिलाफ आप अवरोध बन करके खड़ा नहीं हो सकते हैं, ये उनका कहना था।
जी जी, एक चीज़ और बताएं कि आप इस पूरे मिलन समारोह को वहाँ कवर करने के लिए मौजूद थे, उनकी पत्नी से भी आपने बात की, लोगों से भी बात की होगी, तमाम नेताओं का बॉडी लैंग्वेज देखा होगा, तो ये मिलन समारोह क्या कह रहा था, क्या जो अंदर की आवाज़ थी वो क्या कह रही थी?
देखिए, ये एक rjd के लिए एक मेगा शो था, तो वहाँ नेताओं का तो जमावड़ा था ही, उनके इलाके से जहाँ के रहने वाले हैं, जिस इलाके में उनका, जिस इलाके में वो काम करते हैं, सामाजिक काम करते हैं, तो उस इलाके से भी लोग आए थे, उन लोगों को लाया गया था और गरीब तबके के लोग ज़्यादा आए थे जिनके बीच में वो, वो काम करते हैं। उन्होंने अपनी बात अपने भाषण में ये कहा भी कि जब मैं रिटायर होकर के अपने कार्य क्षेत्र में अपने गांव में गया तो सिविल सोसाइटी ने मुझे ये कहा कि अब आपकी एक पारी ख़त्म हुई है, अब दूसरी पारी आप शुरू कीजिए और सामाजिक जीवन में, राजनीतिक जीवन में आप उतरिए। तो मुझे अब मुझे हमारे समाज ने यह अनुमति दी है कि मैं इस क्षेत्र में आऊं और मेरे लिए rjd से बढ़िया कोई विकल्प नहीं है, यह बात उन्होंने कही। और दूसरे कि वहाँ जो लोग मौजूद थे, जो मंच पर डायस पर जो लोग जो लोग मौजूद थे, उसमें rjd के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह थे, उसमें विधानसभा के पूर्व स्पीकर उदय नारायण चौधरी थे, वहाँ पूर्व मंत्री श्याम रजक थे, पूर्व मंत्री वृषण पटेल थे, पूर्व मंत्री अशोक सिंह थे वहाँ पर। वहाँ पर पार्टी के प्रवक्ता चितरंजन गगन थे, शक्ति पूर्व एमएलए शक्ति सिंह यादव थे, ऐसे ढेर सारे लो, लोग वहाँ पर थे, पूरी पार्टी थी के लोग लोग वहाँ पर थे। हाँ, ये है कि आज ये मिलन समारोह लंबे, उसमें थोड़ा इंतजार करना पड़ा, लंबा इंतजार करना पड़ा लोगों को, क्योंकि यह कार्यक्रम वहाँ साढ़े बारह बजे से था और वह कार्यक्रम संपन्न हुआ लगभग साढ़े तीन, शुरू ही हुआ लगभग साढ़े तीन बजे, तीन साढ़े तीन बजे, क्योंकि tejashwi yadav वहाँ विलम्ब से आए। अब ये नहीं, मुझे नहीं पता है कि विलम्ब से आने का कारण क्या था, लेकिन तब तक पूरा वो हॉल खचाखच भरा हुआ था, हॉल के बाहर भी लोग खड़े थे। तो यह एक मेगा इवेंट था rjd के लिए, करुणा सागर के लिए भी, और पूरी पार्टी वहाँ पर थी उनका इस्तकबाल करने के लिए, उनका स्वागत करने के लिए। तो इसे लग रहा था कि पूरी पार्टी ने उनको ये कबूल किया है इस रूप में। तो ये एक rjd के लिए करुणा सागर एक एसेट साबित होंगे, मैं यह समझ रहा हूँ।
जी जी, ये सेट साबित होंगे। और हम एक चीज़ और नोटिस कर रहे थे कि इस मिलन समारोह में मोकामा की विधायक और अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी भी मौजूद थी।
वो मैं कहना भूल गया। हाँ, नीलम देवी,
तो ये क्या मतलब इस इससे इसके जरिए RJD क्या संदेश देना चाह रही है?
ठीक है, नीलम देवी,
आमतौर पर उनकी मौजूदगी पार्टी के कार्यक्रम में नहीं होता है, तो इस मेगा शो में उनकी मौजूदगी थी, तो इसका क्या मतलब?
हाँ, उसका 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 भी अर्थ है कि नीलम देवी अनंत सिंह की पत्नी है, RJD की विधायक हैं, तो उनकी मौजूदगी तो एक सामान्य मौजूदगी मानी जाती है। लेकिन आज के इवेंट में अगर उन, वो आई थी और सबसे पहला आगमन उन्हीं का हुआ था, उस पूरे डैश पर उस समय कोई नहीं था जब नीलम देवी आई थी, और उनके आते के साथ वो करुणा सागर भी पहुँचे थे। तो दोनों आदमी लगभग एक ही समय में आगे पीछे पाँच मिनट का अंतर रहा होगा, दोनों वहाँ पर पहुँचे। तो नीलम देवी की मौजूदगी भी, यानी कि एक सॉलिडेरिटी जो होता है, कंधे से कंधा मिला करके हम आपके साथ खड़े हैं, ये दिखाने के लिए भी नीलम देवी की मौजूदगी को आप देख सकते हैं। उसमें आप उसके पीछे आप अनंत सिंह को देख सकते हैं। तो ये एक एक इसके पीछे एक मकसद आप देख सकते हैं कि इन लोगों की मौजूदगी का मतलब क्या था कि एक भूमिहारों में मैसेज देना कि हम सब लोग इनके साथ खड़े हैं, इस फैसले के साथ खड़े हैं, हम भी इनका स्वागत करने के लिए यहाँ पर आए हैं।
हेमंत जी, आपने कहा कि जो करुणा सागर हैं, भले ही RJD ज्वाइन किए हों, लेकिन इस पर nitish kumar की सहमति है। क्या RJD जेडीयू दो अलग-अलग पार्टी होते हुए भी ये जो मौजूदा 2024 का लोकसभा चुनाव है वो इस तरह लड़ना चाहती है कि ना RJD हो ना जेडीयू हो, इनका ज़्यादा से ज़्यादा एमपी जीते, चाहे जिस दल से भी जीते, क्या इसलिए ये सहमति बनी है?
बिल्कुल, ये ये है कि कोई इंटरनल कन्फ्लिक्ट ना हो, इस बात की तो पूरी कोशिश की जाएगी, क्योंकि आप समझिए कि अभी तो उनके पास कोई एमपी नहीं है बिहार से लो, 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 लोकसभा के लिए।
जी जी, RJD के पास कोई एमपी।
तो ऐसी स्थिति में तो ये देखना कि हम लोग तालमेल करके, क्योंकि मुकाबला बीजेपी से है, तो तालमेल करके और वन टू वन फाइट हो, कोई उसमें त्रिकोणीय मुकाबला नहीं हो, उसमें सीधा सीधा मुकाबला हो, ये सीधा मुकाबला बनाने की कोशिश की तैयारी चल रही है, उसी दिशा में यह कदम उठाया गया है। और nitish kumar, मैंने जो कहा कि nitish kumar और lalu yadav में इस पर इसमें सहमति है, इसी वजह से ये ज्वाइनिंग हुई है, तो इसका अर्थ यही है कि सहमति से ही यह हुआ है। और बाकी जो लोग हैं, जैसे कि वहाँ सुरेंद्र यादव भी लड़ते थे, अब तो वो मंत्री हैं, विधायक हैं, तो ऐसे भी उनकी दावेदारी ख़त्म है। चंद्रवंशी जी के बारे में मैंने कहा कि चंद्रवंशी जी जो वहाँ से हैं तो उनको रिप्लेस किया जाएगा और उनकी उनकी जगह पर ये उम्मीदवार होंगे, ये पक्की बात है, इसमें कोई संदेह नहीं है, इनको उम्मीदवार होना है वहाँ से।
बहुत शुक्रिया हेमंत जी इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए। तो आज एक मेगा शो में tamil nadu के पूर्व dgp karuna sagar RJD में शामिल हो गए। खुद डिप्टी सीएम tejashwi yadav ने उन्हें आ, अपनी पार्टी की सदस्यता दिलाई और जैसा कि हेमंत जी ने बताया कि nitish kumar और lalu yadav की सहमति के बाद ही उनकी RJD में एंट्री हुई है और इन दोनों पार्टियों की कोशिश है कि आने वाला 2024 के लोकसभा चुनाव में हर सीट पे, यानी कि बिहार के चालीसों सीट पर वन टू वन फाइट हो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर mahagathbandhan के उम्मीदवारों को विजय हासिल हो। और इसी रणनीति के तहत जो है tamil nadu के पूर्व डीजीपी को RJD में शामिल किया गया है। धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, यूट्यूब पर हमें subscribe करें, फेसबुक पर फॉलो करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।